सीजन की शुरुआत जी हो नामी लड़की से होती है जो अपनी दोस्तों के साथ अपनी 20th बर्डे मना रही है कैनिल्स ब्लो करते वद उसके सिर्फ एक ही विश थी कि वो दुनिया की बेस्ट राइटर बन जाए अब इस विश के 10 साल की बाद कब दिखाया जाता है जी हो राइटर तो बन गई है लेकिन सिर्फ एक असिस्टेंट राइटर और ये काम वो पिछले 5 साल उसे करती आ रही है जी हो घर में अपने भाई जी सुक के साथ रहती है वो काम की वज़ा से तीन महीन उसे घर नहीं गई और आखिर में उसे छुटी लेकर घर जाने का मौका मिलता है घर पहुँचने पर उसे पता चलता है कि जी सुक ने शादी कर ली है और उसकी वाईब भी प्रेगनिंट है लेकिन किसी ने उसे नहीं बताया फिर जी सुक उसे घर छोड़ने का भी बोल देता है पिछले 5 साल उसे घर के सारे बिल्स बिचारी जी हो भी कर रही है उसके घर में एक्स्ट्रा रूम्स होते हैं जिन्हें वो रेंट पर दीता है लेकिन हमेशा जो भी उसके साथ रहने आता है वो उसे कुई न कोई रूल्स तोरने पर भागा देता है फिर हम देखते हैं कि जी हो भी घर ढून कर ठक चुकी है तब उसकी फ्रेंट हो रैंग उसे कॉल करके एक घर के बारे में बताती है जिसकी ओनर एक लड़की है और वो हाउस में ढून रही है बस घर की ओनर के कुछ रूल्स हैं जैसे घर साफ रखना उसकी बिल्ली को खाना दीना वगएरा वगएरा क्यूंकि वो लेट नाइट तक आफिस में काम करती है जी हो वहा रहना शुरू हो जाती है घर और किसी का नहीं बलकि सी ही का ही है जो लेट नाइट वापस घर आकर देखता है कि उसका घर तो बहुत चमक रहा है वो खुश होकर सो जाता है सुभा जी हो और सी ही दोनों अलग टाइम पर उठते हैं इसलिए दोनों एक दूसरे से नहीं मिल पाते बस दोनों की मैसिज पर बात होती है सी ही अपने ओफिस वालों के साथ एक रेस्टरॉन आता है जी हो भी अपने दोस्तों से वहीं मिलने आती है जब वो फ्रेश एर लेने रेस्टरॉन से बाहर आती है उसे सी ही बैठा दिखता है जो मोबाइल पर उसका फेवरिट फुर्बॉल मैच देख रहा था सी ही उससे बहुत होसले वाली बाते करता है जी हो सी ही से उसका नाम पूछती है लेकिन वो उससे अपना नाम नहीं बताता इतने में बस आ जाती है जी हो ये सोचकर उससे दुबारा नहीं मिलेगी उसे किस कर देती है सीही हैरानी में वहीं खड़ा रह जाता है और बस भी उसे छोड़ कर चली जाती है जीहू सीही से पहले घर पहुँच कर सारे काम करके सो जाती है इस तरहां दोनों में फिर मुलाकात नहीं होती अगले दिन आखिर दोनों में मुलाकात हो जाती है लेकिन दोनों एक दूसरे को देखकर घबरा जाते हैं बात करने पर पता चलता है कि दोनों को अपने दोस्तों की वज़ा से मिसंडरस्टैनिंग हो गई थी जीहू सीही को किस के लिए सॉरी कहती है और घर में रहने की इजाज़त मांगती है क्योंकि सीही लड़कियों के साथ नहीं रहता वो उसे बताती है कि उसके पास अभी कहीं और जाने के पैसे नहीं और वो अपना काम पूरा करते ही घर से चली जाएगी सीही उसे वहां रहने की इजाज़त दे देता है दोनों अपनी लाइफ में बिजी हो जाते हैं तब एक दिन सीही के घर उसकी मौम आती है वो जीहो को देखकर सीही पर बहुत उस्सा होती है और उसे शादी करने के लिए जल से जल एक लड़की ढूनने के लिए कहती है जीहो उसकी मौम की बाते सुनकर घर छोड़ देती है वो अपनी दोस सू जी को कॉल करके उसके घर रहने की इजाज़त मांगती है लेकिन क्यूंके सू जी अपने आफिस में बिजी थी तो वो जीहो को कल आने के लिए कहती है इतनी में जीहो का एक राइटर फ्रेंड यौंक स्यॉक उसके लिए छोटा सा रूम अरेंज करता है तो वो रात वहीं सूने के लिए आ जाती है लेकिन रात के वाद यौंक स्यॉक नशे में उसके रूम में घुश जाता है और उसे जबरदस्ती करने की कोशिश करता है तब जीहो उसे धक्का दे कर वहाँ से भाग जाती है वो घूमती फिरती फिर से सीही के पास आ जाती है दोनों घर में बैठ कर बाते कर रहे होते हैं और सीही अचानक जीहो को उसे शादी करने के लिए कहता है जीहो हैरान होकर उससे सवाल करने लगती है तो सीही उसे ये सारी बातें भूल जाने के लिए कहता है और क्यूंकि रात बहुत हो चुकी थी तो वो जीहो को वहीं सोने के लिए कहता है जिहो वहीं रुख जाती है और फैसला करती है कि सुभा जल्दी उठकर वापस चली जाएगी लेकिन थकन की वज़ा से उसकी आँख बहुत देर से खोती है और तब तक सीही भी काम से वापस आ जाता है दोनों टेबल पर बैठ कर बात करने लगते हैं तब जिहो उससे शादी वाली बात के बारे में दोबारा पूछती है वो पहले तो उसे इगनूर कर देता है लेकिन फिर उसे बताता है कि उसे सिर्फ एक ऐसी लड़की चाहिए जो घर का अच्छे से खयाल रख सके वो प्यार महबत की परवा नहीं करता जिहो गहरी सूच में बाहर वॉक कर रही होती है और अपनी दोज सूची को कॉल लगाकर उसे लेने के लिए बुलाती है सूची फॉरण उसकी मदद करने आ जाती है और उसे अपने साथ अपने घर ले आती है अगले दिन जिहो अपनी बॉस के साथ डिनर पर आती है जहां उनके साथ एक मूवी डिरेक्टर और यॉंग स्योग भी मौजूद होते हैं क्यूंकि वो भी डिरेक्टर के साथ काम कर रहा था यॉंग स्योग जिहो से सौरी बोलता है और बाकी सब भी उसका साथ दीने लगते हैं जिहो घुसा हो जाती है और राइटिंग हमेशा किली कुट करके उन पर चला कर वहां से चली जाती है जिहो अपनी मौम से कॉल पर बात करके अपने होम टाउन वापस जाने का फैसला करती है जिहो सीही के घर अपना सामान लेने आती है और वो घर पर नहीं होता लेकिन पिर अचानक अपनी मॉम के साथ आ जाता है और जीहू छुप जाती है दोनों सीही की शादी को लेकर बहस कर रहे होते हैं और जब सीही की मॉम चली जाती है तब जीहू रूम से बाहर आती है जीहू सीही को उसकी मॉम की बातें याद करते हुए कहती है कि जैसे उसने जीहू को प्रोपोस किया था वैसे वो किसी और लड़की को भी ढून लेगा तब सीही जीहू को कहता है कि उसने उसे इसलिए प्रोपोस किया क्योंकि वो जीहू है और उसे जीहू के इलावा किसी और की जरूरत नहीं जिहो गहरी सोच में पढ़ जाती है और फिर दिखाया जाता है कि वो अपने होम टाउन आने के लिए एक बस में बैठी है वो सीही की बातों के बारे में ही सोच रही होती है कि वहाँ सीही आ जाता है जिहू उसके घर में कुछ बुक्स भूल गई थी तो वो उन्हें लोटाने आया था जब वो जाने लगता है तब जिहू उसे रोग देती है और उससे शादी करने के लिए ओफर करती है सीही हैरान जरूर होता है लेकिन येस बोल देता है ऐसे दोनों की जिन्दगी में एक नया मूर आता है अगली सुभा जिहू को पता चलता है कि उसके पेरेंट्स किसी की शादी अटेंड करने होम टाउन से वहां आ रही है जिहू इस बारे में सीही को बताती है और दोनों जिहू के पेरेंट्स से मिलने का डिसाइड करते हैं सीही बहुत अच्छे से तयार होकर जिहू के पेरेंट्स से मिलने जाता है लेकिन गलती से वहां उन्हें ये बता दीता है कि जिहू उसके साथ रह रह रही है जीहू के डैड ये सुनकर बहुत घुसा करते हैं उस वर जीहू सीही के पाउं पर लात मारती है जिससे वो अपने गुटनों पर गिर जाता है और जीहू के डैड से उसका शादी के लिए हाथ मांगता है उसके डैड मान जाते हैं और जीहू सीही के साथ होशो कर घर वापस आजाती है दूनों एक कांट्राक्ट बनाते हैं जिस पर ये लिखा था कि दूनों शादी सिर्फ घर के लिए कर रहे हैं और इनके बीच शादी के बाद भी कोई फीलिंग्स नहीं आएंगी जैसे ही जीहू को कोई अच्छी जॉब मिल जाएगी तब उसी ही से डिवोर्स ले जाती है और दोनों अपने पेरंट्स को गुडबाई बोलने के बाद खुशी खुशी घर आ जाते हैं ऐसे ही नया दिन शुरू हो जाता है जीहू सीही के लिए बहुत जबर्दस नाश्ता बनाती है जिसकी वो बहुत तारीफे करता है फिर वो ऑफिस चला जाता है और जी नामी लड़का जीहू से उसका नंबर भी मांगता है और जीहू बिना सूचे समझे उसे नंबर दे देती है इसके बाद वो सीही के ऑफिस आती है ताकि उसके साथ लंच कर सके वो उसके खुलिक्स के साथ बहुत मज़े भी करती है फिर दोनों घर जाने के लिए निकल जा जब घर आ जाते हैं तो जीहू उससे चुप रहने की वज़ा पूछती है जिस पर वो जवाब देता है कि उसने जीहू से सिर्व घर के लिए शादी की है जीहू को ऐसे ऑफिस आने से और उसके साथ घर आने से उसे अंकमफर्टेबल फील हो रहा है जीहू साध हो जाती है और उससे प्रामिस करती है कि वो उससे दूर रहेगी और आएंदा ऐसा नहीं होने देगी अगले दिन जीहू नाश्टा कर रही होती है और सीही जाकर सोफे पर बैठ जाता है जीहू को बॉक नायम की कॉल आती है वो जीहू से डिरेक्ली पूछता है अगर उसका कोई बॉ जाता है वो जीहू को ओनर के पास ले जाता है और कहता है कि अगर जीहू को जाब नहीं दी तो वह भी काम छोड़ देगा ऐसे जीहू को जाब मिल जाती है फिर वो बॉक नायम के कहने पर उसके साथ बाइक पर बैठकर फूट डेलिवर करने के लिए जाती है जब वो उस जीहू को बॉक नायम के साथ देखकर सूच में पड़ जाता है और ये सीन यहीं कट हो जाता है इसके बाद हमें सीही को रात में उसके बेडरूम में दिखाया जाता है और वो बहुत सैड नजर आता है अगले दिन सीही के ऑफिस वाले जबरदस्ती उसे जीहू के कर देता है और चला जाता है रात में काम खतम करने के बाद बॉक नायम जीहू को अपनी बाइक पर घर चोड़ने आता है सीही भी उसी वत वापस आता है और उन्हें देख लेता है जीहू के जाने के बाद वो बॉक नायम से मिलता है और उसे दोबारा सीही को घर चोड़न फाइल भी थी बोमी ने मैसेज करके बोला था कि बोकनाइम की आईडी को बहुत लोगों ने स्टॉकिंग के लिए रिपोर्ट किया है उसी वज़ रूम से निकलती है तुसी ही उसे कहता है कि कल काम पर मत जाओ जी हो की वज़ा पूछने पर वह बहाना बनाता है कि उसकी बि पर इसलिए कंप्लेइन आई है क्योंकि वो लड़कियों को कॉल करके बहुत परिशान करता है और उनका पीछा नहीं छोड़ता सीही बोमी को और इंफरमेशन ढूनने के लिए कहकर काम में बिज़ी हो जाता है लेंच के वाद वोमी के साथ जी हो के रेस्टरॉन आया उसके सर पर बस हलकी सी चोटाई थी सीही जी हो से बात करते हुए उसे कहता है कि वापस बस में आना वो ज्यादा सेफ है जी हो हाँ बोलकर वहां से चली जाती है और रेस्टरॉन आ जाती है काम खतम करने पर बॉक नाम फिर जी हो को बहुत बोलने के बाद अपने साथ बा बात कर रही होते हैं बॉक नाम सीही की बहुत बुराई करता है और कहता है कि अगर अभी तुम्हें कुछ हुआ तो वो तुम्हें बचाने भी नहीं आएगा इतने में वह अपने बाइक से कुछ निकाल कर जी हो की तरफ बढ़ने लगता है किसी ही वहां पहुंचकर उसे और उसके बाइक को गिराकर जी हो का हाथ पकड़ कर उसे अपने साथ घर ले आता है जहां वो उसे बॉक नाम के बारे में सबसच बता दीता है और थोड़ी बातों के बाद दूनों सोने चले जाते हैं अगले दिन सीहो को आफिस में पता चलता है कि असल स्टॉकर को पकड रहा था दूसरी तरफ जब जी- org पहुंचती है तो उसे पता चलता है के wyp नए अपनी बॉखनायम की और अपने आफिस वापस आ जाता है जीहू भी रेस्टरांट में दुबारा काम करना शुरू कर देती है बॉक नाम और उसके बीज भी सब नॉर्मल हो जाता है रात में वो बस्टॉप आती है तो उसे सीही उसका इंतिजार करते हुए मिलता है और दोनों साथ घर जाते है सीही अपने रूम में एक बॉक्स में से मेरिज सर्टिफिकेट निकालता है जिसमें हस्बन वाली जगा सीही का और वाइफ वाली जगा किसी जंगमिन का नाम था ये सीन यहीं कट हो जाता है जीहू सीही को पसंद करने लगती है और अगले दिन सिर्फ उसकी शकल देखती रहती है सीही को लगता है कि वो शायद अजीब दिख रहा है इसलिए वो सैलॉन जाकर नया हेरकट करवा लेता है जीहू को वो और भी ज्यादा हैंसम दिखना शुरू हो जाता है जीही को रेस्टरांट पर काम खतम करते वक्त सीही की मौम की कॉल आती है और वो उसे अपने घर बुलाती है वहां वो जीहू से बहुत सारा काम करवाती है इतने में सीही भी आ जाता है वो जीहू की मदद करने की कोशिश करता है लेकिन उसकी मौ मना कर देती है दोनों के वापस आने पर सीही जीहू को ये सब काम करने के पैसे दीता है क्यूंकि ये उनके कॉंट्रैक्ट पर नहीं लिखा था जीहू घुसा हो जाती है और कहती है कि पैसों के बदले तुम भी मेरे पैरंट्स की जाकर मदद करो जाती है सीही उसे देखकर बहुत खुश नजर आता है कुछ देर बाद दोनों समंदर की किनारे बैठे नजर आते हैं सीही जीहू के साथ बीते हुए सारे पलों को याद करता है वो जीहू को बस टॉप वाली किस के बारे में याद दिला कर किस की बुराईया करने लगता है जिहु उस पर घुस्ता करने लगती है तब वो उसे किस कर देता है। किस करते हुए जिहु के पास उसकी मॉम की कॉल आ जाती है जो उन्हें वापस आने के लिए बोलती है। दोनों शर्मा कर वापस आते हैं फिर जीहू के पेरेंट्स को गुडबाई कहकर अपने घर के लिए निकल जाते हैं घर आकर सीही जीहू को बोलता है कि आज का दिन उसे बहुत पसंद आया जीहू ये सुनकर हुश हो जाती है फिर दोनों अपने अपने रूम्स में चले जाते हैं और एक दूसरे की फोन पर तस्वीरें देखते हुए सो जाते हैं अगले दिन सीही जीहू को रेस्टरॉन पर काम खतम करने के बाद डीट पर ली जाता है दोनों बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं सीही जीहू को येरिंग्स और प्लश टोय भी गिफ्ट कर देता है इसके बाद जीहू सीही को एक कैफे में लाती है जिसके बारे में सीही के दोस्त ने उसे बताया था सीही कुछ यादों में गूम होता है जिससे हमें पता चलता है कि इसी कैफे में सीही का जुंग मिन नामी लड़की से ब्रेक अप हुआ था लेकिन फिर जब वो जीहू को देखता है तो खुश नजर आता है और जुंग मिन के बारे में सब कुछ भूल जाता है दोनों वापस आने पर पहली बार साथ सोते है जहां सीही जीहू को हग भी करता है और किस भी इसके बाद सुभा ओफिस जाने से पहले सीही जीहू के लिए ब्रेकफिस्ट बना कर जाता है जीहू उठकर जब ब्रेकफिस्ट देखती है तो बहुत खुश होती है फिर वो काम पर आती है जहां उसे जुंग मिन मिलती है जुंग मिन को किसी डिरेक्टर की वज़ा से जीहू के काम के बारे में पता चला था और वो जीहू के साथ काम करना चाहती थी जिहू पहले तो मना कर देती है लेकिन फिर थोड़ा सोचने के बाद हाँ बोल दीती है दोनों बात करते करते बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं जिहू जंगमिन को अपनी marriage life के बारे में बताती है जिस पर जंगमिन जिहू को अपने past के बारे में बताती है कि उसका भी एक boyfriend था और दोनों शादी करने वाले थे जंगमिन प्रेगनेंट थी लेकिन फिर miss carriage के बाद वो उस लड़के से break up करके कहीं दूर चली गई थी थोड़ी और बातों के बाद जंगमिन जिहू को घर चोड़ने के लिए अपने साथ ले जाती है रास्ते में जिहू बाथरूम जाती है तब सीही उसे ढूमता हुआ आता है तो उसकी मुलाकात जंगमिन से होती है दूनों एक दूसरे को देखते रहते है तब जिहू बाथरूम से निकल कर दूनों को देख कर सब कुछ समझ जाती है और बहुत सैड हो जाती है सीही कुछ बोले बगएर वहां से चला जाता है उसके जाने के बाद जिहू बाहर आती है और जंगमिन से ये कहकर चली जाती है कि उसका घर करीब है और वो खुद वापस चली जाएगी जिहू घर आकर सीही के साथ बिल्कुल नौमल रहती है अगले दिन जिहू जंगमिन के पास कॉंट्रक्ट साइन करने आती है जहां वो सीही के बारे में उसे बता देती है इसके बाद सीन्स चेंज करके दिखाया जाता है कि जिहू सीही के डैट के बुलाने पर उनसे मिलने आती है जो उसे सब काम छोड़कर घर संभालने के लिए कहते हैं जीहू सैड होकर घर आ जाती है दूसरी तरफ सीही जुंग मिन से मिलने आता है जहां वो सिर्फ जीहू के बारे में सोचता रहता है सीही समझ जाता है कि वो जीहू से प्यार करता है वो जल्दी से उठकर घर आने के लिए निकल जाता है घर आकर सीही को कनफेस करने से पहले ही जीहू उससे डिवोर्स मांग लेती है उसके दिमाग में सिर्फ जंगमिन और सीही के डैक की बात ही घूम रही होती है सीही कुछ नहीं कहता और अपने कॉंट्राक्ट पेपर निकाल कर सामने रख देता है जीहू चाहती है कि सीही अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करें लेकिन वो ऐसा कुछ नहीं करता फिर दूनों अपने कॉंट्राक्ट को फार देते हैं जीहो अपना सामान पैक करके वहां से चली जाती है और हम देखते हैं कि सीही रात में जीहो के रूम में बैठ कर बहुत रू रहा है जीहो माइंड फ्रेश करने के लिए घूमने चली जाती है फिर उसे होता है कि वो सीही के बगर नहीं रह सकती वो वापस आती है तो उसकी दोस्त होरैंग उसे अपने घर में रहने के लिए कहती है क्योंकि होरैंग खोद दूसरे घर में मूव कर रही है जिहू उसके घर में अपना सामान छोड़कर सीही से मिलने जाती है लेकिन उसे पता चलता है कि सीही ने भी अपना घर किसी और को दे दिया है वो जब वापस होरेंग के घर आती है तो वहां उसे सीही मिलता है होरेंग का बॉर्फरंड सीही के आफिस में काम करता है और उसने सीही को उनके घर भीजा था क्योंकि उसे नहीं पता था कि जीहू भी वही है सीही बहुत ज़्यादा नशे में था तो उसे सब खौब लगता है वो फिर रूते रूते सूजाता है जीहू उसके आंसू पोच कर उसके पास लेट जाती है सुभा जब सीही उठकर जीहू को देखता है तो उस पर बहुत उससा करता है क्योंकि वो उसे अकेला छोड़ कर चली गई थी जीहू उससे बहुत माफी मांगती है और उसके बहुत मनाने के बाद वो मान जाता है दोनों एक दुसरे को आई लव यू बोलते हैं और जीहू सीही को दुबारा कभी अकेले ना छोड़ने का वादा करती है इसके बाद तीन साल बाद का वद दिखाया जाता है सीही और जीहू खुशी खुशी मेरिड लाइफ जी रहे हैं और एक दुसरे के साथ बहुत खुश हैं यहीं ये सीजन एंड हो जाता है इस सीजन से हमें ये भी समझाता है कि क्योंके हमारे पास एक ही जिन्दगी है तो हमें बिना किसी से डरे सिर्फ अपनी सुननी चाहिए और खुल कर जिन्दगी जीनी चाहिए थैंक यू फॉर वाचिंग